नमस्कार, स्थानिय रिपोर्ट में आपका स्वागत है आज साथ बर्टालियन एससबी ने डोड़ा जम्मू कश्मीर के दूर दराज के युवाओं के लिए मोबाइल रिपेरिंग दिनांग 7 फरवरी 2022 से 14 फरवरी 2022 तक व्यावसाई प्रशिक्षन का आयोजन किया प्रशिक्षन का आयोजन National Institute of Electronics and Telecommunications जम्मू और कश्मीर के साथ संबधता में सेविक एक्षन प्रोग्राम के तहट शूनिय साथ बी एन एससबी द्वारा किया गया था व्यावसाईग प्रशिक्षन में कोई 25 युवाओं ने भाग लिया जहां उन्होंने मोबाइल रिपेरिंग की मूल बातें सीखी प्रशिक्षन का आयोजन स्थानिय युवाओं में कोशल विक्सित करने और उन्हें आत्म निर्भर बनाने के उद्देश से किया गया था 14.02-22 को बी कोयक एससबी खिलानी में व्यावसाईग प्रशिक्षन का समापन समारोह आयोजित किया गया जिसकी अध्यक्षता श्री शिव बैयाल कमांडेंट 07 बटालियन एससबी समारोह के दौरान शर शिव बैयाल कमांडेंट 07 बटालियन ने सशस्त्र सीमा बलके आदर्श वाक्य यानी सेवा सुरक्षा और बंधुत्व और जम्मू कश्मीर में एससबी द्वारा की जा रही पहलों के बारे में परिचित प्रतिभागियों को बताया उन्होंने सभी प्रतिभागियों से कहा कि सुरक्षा बलों और स्थानिय लोगों के बीच एक सेतु के रूप में कार्यकरने की पहल के रूप में सिविक एक्षन कार्यक्रमों की परिकल्पना की गई है। उन्होंने युवाओं को भविश्य में आत्म निर्भर रहने के लिए अपने हुनर निखारते रहने की सलाहदी प्रशिक्षु उने डोडा क्षेत्र में नियमित रूप से नागरिक कार्रवाई कारेक्रम आयोजित करने के लिए शुन्य साथ बी एन एससवी को भी धन्यवा स्कूलों को लेखों का वित्रन आदी जैसे एससपी द्वारा किये गए विभिन प्रयासों की भी सराहना और यह बहुत बड़ा चांस था हमारे बहुत बड़ी ऑपिचुनिटी थी कि हम अपने मतलब फ्यूचर को लेके कुछ कर सकें खुद से और एससपी ने इतना कि अगर हम श्वप खोल पाएंगे चोटा सा कोई रख जो है फुद का स्टार्ट अप कर पाएंगे तो हम इस किल को लेके कर सकें और हमें स्सी ने चांस दिया कि हम अपना सुद का रोजगार बना सकें तो मैं ठैंक्यू कहाँँआ चाँँगा और आप सभी को हमारी कुश तो इस कुर्स में किया था कि हमें बताया गिया कि आप मुबाइल के बारे में सिखाया जाएगा और पहले कि आने के बाद मुझे पता लगा कि तरफ से जो मुबाइल रपैरिंग कोर्स है वो कराया जा रहा है तो इस कुर्स में किया था कि हमें बताया गिया कि आप मुबाइल के बारे में सिखाया जाएगा और पहले तो मुझे इसके बारे में उतना इंफॉमेशन नहीं था यह क्या कोर्स है बड़ जब फस जिन मैंने यहां पर जॉइनिंग किया मुझे पता लगा कि SSB इतना बढ़ करना है और क्या मतलब हो सकते हैं मुबाइल में और उसे कैसे ठीक करना है और मुझे काफी ज़्यादा बढ़िया लगा क्योंकि यह बहुत बड़ी ऑपरचुनिटी थी हमारे लिए क्योंकि हम गाओं के रहने वाले और आज आप सब जानते हैं कि किस तरीके से हमें कहीं न इतना बड़ा हमें मतलब मदद किया है कि हम खुद से कल को अगर हम शॉप खोल पाएंगे चोटा सा कोई वर्क जो है खुद का स्टाट अप कर पाएंगे तो हम इस स्किल को लेके कर सकते हैं और हमें SSB ने चांस दिया है कि हम अपना खुद का रोजगार बना सके हैं तो मै इस ट्रेणिंग में जो अशुटेट रहे थीजिद मेरे साथी अप्तरा और हमारे प्यारे जो पार्टिटेंट जो अलग लग जगाओं से इस ट्रेणिंग शुटरने आएंगे सबसे तले यह मैं बताना चाहता हूं कि हम सब सस्त्र सीमावल की यह कंपनी जो है सस्त्र सीमावल की इसको शार्ट में हम SSB बोलते हैं कई बार सीमा सुरक्षावाल और सस्त्र सीमावल में कर्फ्यूजन हो जाता है इसस्वी को लोग समझते हैं लेकिन एसस्वी का फुल पॉल है सस्त्र सीमावल यह हम सबने आपके लिए आप यंग हैं तो आपको प्राणा बल लगबग 59 एर पुराना जीग वह पूरता है और इस फोर्स में जब हम काम करते हैं तो हमारा में जो काम करने का वो एक मोटो रहता है सेवा सुरक्षा बंदुत्व को आप मोटल लेते हुए काम करते हैं हमारा काम देश की शुरक्षा में अपनी भागयदारी निच्छत करना जो भी हमें टास्क दिये हूं उनको करना और साथ ही साथ जो सिफल पॉपॉलेशन है उनके साथ अच्छा ताल में फ्रेंडली महाल बना यह हमारा में मुख्य लक्ष है तो यह जैसे दो हमारे पाटि करक्षिन है कि जो हमारा में मकसद था इस पोर्स पर चलाने के लिए वो कही ना कहीं पुरा कर्च तुरा होता हूँ नजर आगए तो इस यह पोर्स करना मेंस यह नहीं कि आपकी कहीं नेक्स्ट अटेश अबेश आपने अबेश्म्य को अगया इसमेश अब्लिशन है और अ दनेश तालीब जाओ गई दिन आगे नेक्ट नेक्ट बड़ी है बड़ी है बोसा हो गई अच्छा बड़ जा अच्छा बड़ी है रॉपनिद दूड़ी आगे नमी जात, ड्यारागे नाड ही जात, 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 बस्त बड़ी जात भाजरी जात, जात, जात लास्मीट साही समार्क, पतुवाल पहरे को बता दें कि हम सजचत्र सिमःबल से है और सेवंथ बटारीन है जिसका हटकॉटर जमू में है चननीहमत जमू में है और तीन कमपनीज हमारी डीक्ष टोडा में हीजु्टरीशन के साथ कारे रगते हैं और यह अपना हम इंटर्नल स्कुर्टी में है और ड्युटी के साथ साथ बलमुखय दोहरा हमें यह इनक्षन्स समय समय पर आती है जो आज की ट्रेणिंग है सिविक एक्षिन प्रोग्राम के तहई थी हमने यह मोगाइल रिपेरिंग के लिए ट्रेणिंग चलाई थी जो की आज उसका क्लोजिंग है जिसमें पच्छीस बच्छों ने पाटिस्पेशन हिया है और जो की दिस्ट्रक डोडा के अलग लग संपन होगी आगे आने वाले दिन में किस तरह की आप अलगलग एक्टिटियस करवाएंगे इसी तरह के जैसे मैंने बताया कि जनरल मुलग अकसर सरसर सीमाबल जो स्विक एक्षिन प्रोग्राम करती रहती है तो अभी हमारा ये प्लान है कि एक तो हमना एज्जेक्विशन ट अच्छे पाटिस्पेट करेंगे जो की टूर डोडा जमू और दिल्ली से होता हुगा रजस्थान जाएगा